तो बच्चों, हमने ये जाना कि विरूपक बल लगाने से किसी भी वस्तु में विकृति उत्पन्न होती है, और साथ में हमने ये भी जाना था कि वस्तु इस विरूपक बल का विरोध करता है और इस विरूपक बल के विरोध में ही उस वस्तु में प्रत्यानयन बल कार्य करने लगता है, या यूँ कहे वो उत्पन्न हो जाता है जिससे कि वो विरूपक बल का विरोध कर सके। और प्रति एकांक क्षेत्रफल में इस प्रत्यानयन बल के माप को ही हम प्रतिबल के नाम से जानते हैं। इंग्लिश में हम इसे स्ट्रेस कहते हैं। तो इस प्रकार यदि हम प्रतिबल का सूत्र देखें तो प्रतिबल बराबर होता है प्रत्यानयन बल अपॉन क्षेत्रफल, यानी स्ट्रेस बराबर रिस्टोरिंग फोर्स अपॉन एरिया। अब बच्चों, हम प्रतिबल का मात्रक देखते हैं। रिस्टोरिंग फोर्स का मात्रक यानी कि फोर्स का मात्रक ही हमको लिखना है, ये होता है न्यूटन, अगर हम ऐसा ही पद्धति में लिख रहे हैं, और क्षेत्रफल का मात्रक होगा मीटर स्क्वायर। तो प्रतिबल का मात्रक होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, और यदि हम सीजीएस पद्धति में देखें तो इसका मात्रक होगा डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। अब बच्चों, इसका विमीय सूत्र देखते हैं। तो विमीय सूत्र फोर्स का होता है M L T minus two, और एरिया के लिए विमीय सूत्र लिखेंगे तो ये होगा एल स्क्वायर। तो इस प्रकार प्रतिबल का विमीय सूत्र होगा M L minus one T minus two. बच्चों, हम अधिकतर टॉपिक में इसका सूत्र और विमीय सूत्र दोनों ही डिस्कस करते चले आ रहे हैं, क्योंकि बच्चों मैंने आपको पहले भी बताया कि जब हम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते हैं, चाहे वो मेडिकल फील्ड के लिए हो चाहे वो इंजीनियरिंग फील्ड के लिए हो, तो इस प्रकार से कई टॉपिक से जुड़े फॉर्मूले, उनके मात्रक और विमीय सूत्र आपको पूछे जाते हैं। तो इसलिए हम इसको प्राइमरी लेवल से, मतलब इलेवेंथ क्लास से इसकी तैयारी शुरू कर देते हैं। हम ऐसे ही कुछ खास टॉपिक्स के फॉर्मूले, सूत्र एवं विमीय सूत्र याद रखते चले जाते हैं। बच्चों, यदि हम किसी कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लें तो उसकी परिभाषा जान लें तो हम आराम से उसका सूत्र लिख सकते हैं और सूत्र के आधार पर ही विमीय सूत्र लिखा जाता है। बच्चों, यहाँ पर यदि हम प्रतिबल का सूत्र देखें तो ये है बल बटे क्षेत्रफल। हालांकि यह जो बल है वो प्रत्यानयन बल है और इसका मात्रक देखें इसी आधार पर तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर है, और यह मात्रक एग्जैक्टली दाब के मात्रक जैसा है। और दाब का यदि हम सूत्र देखें तो दाब बराबर भी होता है बल बटे क्षेत्रफल, यानी फोर्स अपॉन एरिया। तो क्या प्रेशर और स्ट्रेस ये दोनों सेम क्वांटिटी है? मात्रक और विमीय सूत्र के अनुसार ये दोनों तो सेम ही लग रहे हैं, लेकिन इन दोनों में फर्क है।
क्योंकि यदि हम प्रत्यानयन बल की बात करें तो ये आंतरिक बल है जो किसी वस्तु के अंदर उत्पन्न हो रहा है, ये विरूपक बल के विरोध में उत्पन्न हो रहा है और ये वस्तु का आंतरिक गुण है। जबकि हम दाब की बात करते हैं तो उसमें जो बल लगाया जाता है वो बाहर से लगाया जाता है, तो दाब जो है वो एकांक क्षेत्रफल में बाह्य बल का माप है, जबकि स्ट्रेस यानी कि प्रतिबल ये एकांक क्षेत्रफल में आंतरिक यानी कि प्रत्यानयन बल का माप होता है। तो भले ये दोनों क्वांटिटी फॉर्मूले से, सूत्र से, मात्रक से एक जैसे दिख रहे हों, पर दोनों में फर्क है। अब बच्चों, हम प्रतिबल को डिस्कस कर रहे थे तो उसका विमी सूत्र और मात्रक देखें, लेकिन जब हम विकृति के बारे में चर्चा कर रहे थे तो हमने विकृति के मात्रक की चर्चा नहीं की। क्या विकृति का कोई मात्रक नहीं होता? यदि हम विकृति का सूत्र देखें तो विकृति, जब अनुदैर्ध्य विकृति की बात कर रहे हैं तो वो लंबाई में परिवर्तन और प्रारंभिक लंबाई का अनुपात थी, या आयतन में परिवर्तन प्रारंभिक अनु-, परिवर्तन का अनुपात था। और जब हम अपरूपण विकृति देखें तो वो थीटा की स्पर्श्य थी, मतलब वो भी एक निश्चित माप था। और जब हम यहाँ पर भिन्नात्मक परिवर्तन देख रहे थे तो वो एक ही विमा के परिवर्तन का अनुपात थी। तो इस प्रकार यदि हम देखें तो जब एक ही विमा की राशियों को कंपेयर किया जाता है तो ये कैंसिल हो जाते हैं, इनके मात्रक जो होंगे वो कैंसिल हो जाएंगे। और इसलिए जब हम विकृति की बात करते हैं तो विकृति का कोई भी मात्रक नहीं होता, या यूं कहें तो विकृति विमाहीन राशि होती है, जबकि प्रतिबल का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। बच्चों, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है, प्रतिबल का एवं विकृति का मात्रक लिखिए। तो बच्चे प्रतिबल के मात्रक तो जानते हैं, पर कंफ्यूजन से विकृति का भी कोई मात्रक ऐसे लिख कर आ जाते हैं। तो यहाँ आप ध्यान में रखिएगा कि विकृति विमाहीन राशि है। अब बच्चों, ये बात तो स्पष्ट है कि जिस प्रकार विरूपक बल लगाया जाएगा उसी के आधार पर ही प्रत्यानयन बल उत्पन्न होगा, और इसीलिए प्रतिबल भी तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है अनुदैर्ध्य प्रतिबल, जिसे हम लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस कहते हैं। दूसरा है अभिलंब प्रतिबल यानी कि नॉर्मल स्ट्रेस, और तीसरा है अपरूपण प्रतिबल यानी कि शेयरिंग स्ट्रेस। अब हम तीनों को एक एक करके समझते जाते हैं। सबसे पहला अनुदैर्ध्य प्रतिबल यानी कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। बच्चों, हमने जब अनुदैर्ध्य विकृति के बारे में चर्चा की तो हमने ये देखा था कि हम वस्तु को एक तार के रूप में ले रहे हैं और उसमें भार लटका दे रहे हैं या फिर उसकी लंबाई से उसको खींच रहे हैं, यानी कि इस समय जो विरूपक बल है वो लंबाई के अनुदैर्ध्य है। तो यहाँ पर जो प्रत्यानयन बल भी उत्पन्न होगा वस्तु में वो भी लंबाई के अनुदैर्ध्य ही होगा, लेकिन ये विरूपक बल के विपरीत दिशा में होगा।
तो इस प्रकार जब किसी वस्तु में अनुदैर्ध्य विकृति उत्पन्न होती है तो उस समय उस विकृति के कारण जो वस्तु में प्रतिबल उत्पन्न हो रहा है उसे हम कहते हैं अनुदैर्ध्य प्रतिबल, यानी कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। और इसलिए यह भी दो प्रकार का होता है, क्योंकि लंबाई में परिवर्तन दो रूप से हो सकते हैं, या तो लंबाई में वृद्धि हो या तो लंबाई में कमी हो। जब लंबाई में वृद्धि हो रही है तो उस अनुदैर्ध्य विकृति को हम तनन विकृति कह रहे थे, यानी कि टेंसाइल स्ट्रेन। लेकिन उसके आधार पर जो प्रतिबल उत्पन्न होगा उसे हम कहेंगे तनन प्रतिबल, यानी कि टेंसाइल स्ट्रेस। और यदि लंबाई में कमी आए तो उस समय जो विकृति उत्पन्न हो रही थी उसे हम कंप्रेसिव स्ट्रेन कह रहे थे, और उसके आधार पर जो प्रतिबल उत्पन्न होगा उसे हम कंप्रेसिव स्ट्रेस यानी कि संपीड़क प्रतिबल के नाम से जानते हैं। अब अगला है अभिलंब प्रतिबल यानी कि नॉर्मल स्ट्रेस। अब यहाँ पे अभिलंब या नॉर्मल शब्द क्यों इस्तेमाल किया गया है? बच्चों, हमने देखा था कि जब किसी वस्तु में आयतन विकृति उत्पन्न हो रही है उस समय उस पर लगाया हुआ बल सभी पृष्ठों पर अभिलंब होता है, मतलब लंबवत लगाया जाता है। इसलिए जब इसमें प्रतिबल भी उत्पन्न होगा तो ये पृष्ठों के लंबवत ही उत्पन्न होगा, और इसीलिए जब किसी वस्तु में आयतन विकृति उत्पन्न हो उस कंडीशन में वस्तु के प्रतिबल को हम अभिलंब प्रतिबल कहते हैं। अब बच्चों हम तीसरी स्थिति देखते हैं। जब हमने किसी वस्तु पर स्पर्श रेखीय रूप से बल लगाया था तो उस वस्तु के आयतन में परिवर्तन नहीं हुआ था, लेकिन आकृति में परिवर्तन हो गया था, और उसे हम अपरूपण विकृति के नाम से जान रहे थे। तो जब किसी वस्तु में अपरूपण विकृति उत्पन्न होती है तो उस समय वस्तु के प्रतिबल को हम अपरूपण प्रतिबल के नाम से जानते हैं, यानी कि शेयरिंग स्ट्रेस। अब इस तीनों बल को समझने के बाद हम इस पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
समान लंबाई वाले इस्पात के दो तारों के व्यास क्रमशः 0.1 मिलीमीटर तथा 0.5 मिलीमीटर है। 5 किलोग्राम का भार आरोपित करने पर उनमें उत्पन्न प्रतिबलों का अनुपात क्या होगा?
इस प्रश्न में दिया गया है, इस प्रश्न में दोनों तारों के व्यास दिए गए हैं, तो उनकी त्रिज्या ज्ञात करने के लिए हम उसे दो से भाग दे देंगे।
इसलिए पहले तार की त्रिज्या R1 बराबर होगी 0.1 मिलीमीटर अपॉन 2 और इस प्रकार R1 बराबर होगा 0.05 मिलीमीटर। अब मिलीमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए हम 10 to the power minus three से गुणा करेंगे, या यूँ कहें 0.05 को हजार से भाग देंगे तो ये हो जाएगा 0.05 point zero five into ten to the power minus three metre. ऐसे ही दूसरे तार की त्रिज्या R2 बराबर होगी 0.5 मिलीमीटर अपॉन टू, यानी कि R2 बराबर होगा 0.25 मिलीमीटर। और हम मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए इसे हजार से भाग देंगे और हम लिख सकते हैं 0.25 into ten to the power minus three metre. और इन तार पर आरोपित भार है 5 किलोग्राम, तो इन तारों पर लगने वाला बल हो जाएगा 5 इंटू नाइन पॉइंट एट न्यूटन। हम यहाँ पर किलोग्राम भार को न्यूटन में कन्वर्ट किए हैं और इसीलिए हम 9.8 से गुणा करेंगे। अब सूत्र अनुसार प्रतिबल S बराबर होता है F upon A। F का मान दोनों तारों के लिए नियत है और इसलिए S A के व्युत्क्रमानुपाती होगा। यहाँ पर हम दोनों तारों का प्रतिबल को कंपेयर कर रहे हैं। S1 पहले तार का प्रतिबल है जबकि S2 दूसरे तार का प्रतिबल, तो S1 upon S2 हो जाएगा A2 upon A1, जहां A2 दूसरे तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है और A1 पहले तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। और यहाँ से हम लिख सकते हैं क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर अनुप्रस्थ काट को देखिए तो ये एक वृत्तीय रूप में होगी और इसलिए हमने यहाँ पर एक वृत्त के क्षेत्रफल का फॉर्मूला लिखा है। तो हम दूसरे तार के लिए लिखेंगे तो पाई are to square लिखेंगे, जबकि पहले तार के लिए पाई आर वन स्क्वायर लिखेंगे। पाई और पाई कैंसिल हो जाएगा तो, तो S one upon S two बराबर होगा R two square upon R one square. और यहाँ पर आर वन और are to का मान इस सूत्र में लिखने पर हमें S one upon S two बराबर मिलेगा zero point two five into ten to the power minus three upon zero point zero five into ten to power minus three का होल स्क्वायर। और इसको सॉल्व करेंगे, हल करने पर हमें मिलेगा S one upon S two बराबर five upon one whole square यानी ट्वेंटी फाइव अपॉन वन। और एस वन का एस टू के साथ अनुपात देखें तो ये ट्वेंटी फाइव is to one होगा।